पूरी एनरजी के साथ आपको इन चीजों को पढ़ना है और अपने इस मन्त को और आने वली चीजों को आपको बहुत फोकस होके पढ़ना है चीजों को ध्यान से बढ़ना है ठीक है तो यह देखते हैं और यह हमारे UPSC EPFO जितने भी एक्जाम है स्टेट एक्जाम है उनके लिए आपको हेल्प करेगा और इस वीडियो को लेके आ रहा हूँ मैं मेरा नाम है डॉक्टर विपन गोईल तो देखते हैं आगे आप मुझे different social media के साथ जुड़ सकते हैं खास करके आप मुझे instagram और telegram group के साथ जुड़ जाईए हालां कि कई बार ऐसा हो जाता कि लेट हो जाए लेकिन मैं जवाब देता हूँ instagram के उपर जिक है तो डॉक्टर विपन गोईल के नाम से आप मुझे follow कर सकते हैं बाकि आप मुझे facebook, twitter and gmail id के उपर भी follow कर सकते हैं यहां पर जो general awareness का course है हमारा मैंने आपको बताया था यह जो है आज से start हो जाएगा जाने कि एक जून से start हो जाएगा तो आप अभी भी जो है इसके अंदर enroll कर सकते हैं 10,000 MCQs के अंदर और इसको करना क्या पड़ेगा आपको study IQ आप आप डाउनलोड कीजिए study IQ जैसी आप डाउनलोड करेंगे तो वो आपको ऐसे home page पे ले आएगा जा आप play store से डाउनलोड कर लो जा फिर आपको नीचे link मिल जाएगा जैसी home page पे नज़र आएगा तो आपको screen को थोड़ा सा इधर को scroll करना है तो आपको ये 10,000 MCQs का course नज़र आ जाएगा इस पे जाएए और परशेज कर सकते हैं और आज ये classes start हैं और कल मैं आपको बताऊँगा 300 plus students जो है इसके अंदर involvement करी है तो काफी मैं बहुत उत्सक हूँ कि जो आज जो मेरी class जाने वाली है इसके अंदर क्योंकि इसके अंदर दो lectures आपके जाएंगे चीक है डेली डो lectures जाएंगे और दूसरा है हमारा best selling course और इसके अंदर जो है GS course आप purchase कर सकते हैं ये सारा का सार theory course है और theory course के अंदर हमने chapter wise चीज़े डिसस की हुई है और जिस दिन आप खरीदोगे ये सारे की सारी lectures आपको मिल जाएंगे ये सारे की सारी already pre-recorded वीडियो है 290 प्लस इसके अंदर वीडियो है और जैसे ही जैसे दूसरी बात आपको बताता हूँ कि जैसे ये course आपका start हो जैसे वीडियो जो है upload होंगी मैं telegram group के उपर instagram के उपर एक story भी डाल दूँगा कि ये class इसके अंदर डल चुकी है तो आप उसको देख सकते हैं आपको कोई भी doubt हो किसी भी चीज के regarding मुझे instagram के उपर सीधर direct message कर सकते हैं और आज जो मेरे course के अंदर जो है 10,000 MCQs के अंदर part 1, part 2 ये upload हो जाएगा around जो है वो 2PM की जो है मुझे instruction मिली है कि 2PM तक जो है आपके ये course के अंदर upload हो जाएगा team से मैंने बात करी थी but otherwise चाहे late हो चाहे जल्दी हो वैसे हो जाएगा अगर जल्दी हो गया तब भी मैं आपको बताऊंगा अगर late हो गया तब भी मैं आपको topics कर दिया जाएगा कि कितने बजे upload होगा और इसके अंदर सब topics जो मैं cover करूंगा ये सारे topics कवर सब topics कवर होंगे तो आप जिन लोगों ने purchase किया हुआ 10,000 MCUs का course तो वो करेंगा क्या आपको इन topics को पढ़ लेना है और बाद में इस MCUs topic के question answer टिक करने है तो आज मैंने do not grow because देखें प्रती रोपित रोपे जो होते हैं वो उकते नहीं है क्योंकि transplanted seedlings का मतलब क्या होता है कि जब आप gardening वगएरा करते हो तो आप एक जगा से plant का जो हिस्सा है root जो है वो वहां से एक जगा से उठाई और आप दूसरी जगा के उपर लेके चले गए तो that is called transplantation ठ देखेंगे कि जो plant की roots हैं वो जब plant है वो खतम हो सकता है किल हो सकता है जब कोई भी जो क्योंकि carry करके लेके जाओगे तो कोई भी unfavorable condition हो सकती है ताकि जो है आपके जो trees हैं जो सरी plants हैं वो seedlings है वो खतम हो जाए तो इसलिए काफी time देखा जाता है कि जो seedlings हैं वो grow नहीं करती वो क्यों नहीं करती because most of the root hairs are lost during the transplantation क्योंकि मैंने आपको बता है ना roots सारे की सारी क्या हो जाएंगी आपकी खतम हो जाती है जिसके कारण जो है transplantation हमें देखने को नहीं मिलता जाने की seedling grow करने को हमें नहीं मिलती तो answer इसमें क्या बनेगा C option बनेगा next question economic growth in a country x will increase have to occur if जाने के आर्थे विकास करना है किसी देश x के अंदर तो उसमें कैसे होगा देखे क्या होता है economic growth तब होती है मैंने आपको बताया हुआ है जब आपके देश के अंदर investment चल रही हो जब investment चल रही होगी तो क्या होगा सब लोगों को क्या मिलेगा काम चीक है employment मिलेगा काम मिलेगा जब काम मिलेगा employment मिलेगा तो obviously बात है हमारे देश में के अंदर क्या चलेगा economic growth चलेगा यह investment क्यों होगी क्योंकि लोगों के पास money आ चुकी है यह money कहां से आई होगी यह bank दवार आ जने के low rate of interest की policy follow करी होगी तब जाके लोगों के पास पैस आया होगा investment करी होगी economic growth हुई होगी employment करेने को मिलेगी तो यह economic growth तब होती है जब देश के अंदर जो है investment देखने को मिले और investment करने के लिए पैसा जाई होता है जिसके लिए हम word use करते है capital formation capital formation का मतलब क्या होता है investment जाने के पैसा so there is a capital formation in x तो answer इसमें क्या बनेगा c option है तो इसका मतलब उस देश के अंदर capital formation जाने के पूंजी निर्मान हो रहा है that means investment देखने को आपको मिल रही है answer इसमें c option बनेगा पूंजी निर्मान capital formation next question which of the falling leaf modification occurs in the desert areas to inhibit water loss मतलब क्या है कि अगर हम बात करते हैं desert area के अंदर रिंगिस्तान शेतर के अंदर बात करते हैं तो वहाँ पानी कम देखने को मिलता है और desert मतलब मरुस्तल देखने को जादा मिलता है तो उनके जो पत्ते होते हैं पत्तियां होती है लीव होते हैं वो कि इस तरीके के जो है अंदर अपने changes लेके आते हैं तो देखते हैं option के according hard end of waxy leaves बिल्कुल जी वहाँ पे wax cover कर लेते हैं ताके water loss जो है वो कम देखने को मिले जो tiny leaves है और no leaves हाँ बिल्कुल जा तो पत्ते बिल्कुल छोटे होंगे जा होंगे ही नहीं जा फिर क्या होगा thorns instead of leaves बिल्कुल पत्तियों की बजाये जो होंगे वो कांटे देखने को आपको मिलेंगे तो यह तीनों फिनोमिनास देखने को आपको मिलते हैं तो इसलिए answer क्या बनेगा डी option बनेगा so d option 1,2,3 is the correct answer तो यहाँ पे एक चीज़ देखे यहाँ पे इस तरीके के plants देखने को मिलेंगे यहाँ पे जो देखे लीव देखे लीव जो है thorns में convert कर गया इसके ऊपर कोई भी पत्ता नहीं है और इसका जो है waxic coating भी कई वार देखने को मिलती है बना यह cactus के अंदर ना electromagneticism, weak nuclear force and strong nuclear force कह रहा है कि जो nature के अंदर जो है आपकी forces है बल है तो वो चार चीज़ों में divide करते हैं जैसे कि गुर्तवा कर्शन, बिदुत, चुंबकतव, कमजोर परमानूबल और मजबूत परमानूबल इसमें से कौन सा statement जो है वो correct नहीं है not correct पूछा है कौन सा कथन सही जब भी question आप पढ़ते हो तो आप जैसे मैं इसको circle कर लेता हो तो आप भी paper के अंदर आपको इसको circle करना है ताकि आपके दिमाग में चलता जाए कि हाँ ये not पूछा है जग correct पूछा है ताकि जब क्योंकि आप option सेलेक्ट करते हो ना option में तो निकाल लेते हो लेकिन कई पर क्या करते हो आप उपर जो है भूल जाते हो कि पूछा गया था correct पूछा था incorrect पूछा था तो जल्द बाजी में paper solve करते हो ये pressure इतना ज़्यादा होता है तो वो गलती हो जाती है तो दियान रखना इस चीज़ का चीज़ का चीख है तो देखे जी आगे क्या गयता है कि इसमें कौन सा कथन सही नहीं है ये पूछ रहा है पहला है gravity is the strongest of the force पहला ही कथन आपका गलत है पहला ही गलत है तो answer इसमें क्या बनेगा a option बनेगा जो gravitational force होती है ये सबसे ज्यादा weakest force देखने को आपको मिलती है सबसे कमजोर force देखने को मिलती है तो answer is a option बाकी देखते है Electromagnetism act only on particles with electric charge बिल्कुल जी Electric property, magnetic property उसी में दिखने को मिलेंगी जहां पर electric charge होगा और electric charge के unit क्या होते हैं? कुलाम होते हैं Next है Weak nuclear forces causes radio activity Obviously बात है Radio activity का मतलब क्या होता है जहां पर alpha, beta और gamma rays निकलती है Radio activity तब होगी जब जो आपका जो particle होगा वो unstable देखने को मिलेगा जाने के stability देखने को आपको नहीं मिलेगी तो stability जो होगी वो क्यों नहीं होगी? क्योंकि उसके अंदर जो nuclear forces है वो क्या है? weak है तो ये भी आपका statement बिल्कुल सही है चौता statement देखते है Strong nuclear force holds proton and neutron inside the nucleus of an atom जाने कि जितनी भी strong nuclear forces होती है वो proton और neutron को nucleus के अंदर जो है bind करके रखती है ये भी बिल्कुल point आपका सही है बिल्कुल strong forces जो है bind करके रखती है so nuclear forces जो होती है वो हमारी strongest in nature है और सबसे weakest gravitation force होती है तो answer इसमें क्या बनेगा? A option बनेगा right answer is the A option clear next चलते है the efforts to detect the existence of Higgs boson particle have become news in the past what are the importance of discovering this particle? Higgs boson particle की बात कर रहा है जी news में था ठीक है Higgs boson कन जो है news में थे बहुत time पहले भी news में थे तो ये जो particle है ये किस चीज की importance के लिए बात करता है कि क्या चीज है किस चीज के लिए बात करता है देखे Higgs boson particle जो है पहली बात तो एक elementary particle है बहुत ही minute particle है छोटा particle है elementary particle है और इसके अंदर जो है आपके particle physics theory के अंदर बात आती है कि हाँ कि जितने भी छोट-छोटे particles हैं वो discover किये गए वो collide किये गए और Higgs boson जो है आपकी elementary form में ये particle नजर आ जाते हैं जैसे Higgs boson particle हो गया ठीक है मिजोन वगएरा ये elementary particles देखने को आपको मिलते हैं और ये Higgs boson जो है ये आपके जो जो मतलब boson वगएरा को जो है जैसे हम particular field लगाते हैं तो boson boson जो है आपका Higgs boson particle जो है उसको attract करता है जो है clusters में बन जाता है जस्ट ये चीज़े आपको पता होनी चाहिए ज़्यादा detail में बहुत ज़्यादा detail में मत घुसना नौर्मल चीज़ है तो answer इसमें क्या बनता है देखते हैं तो पहले point कहता है It will enable us to understand to why elementary particles have mass बिल्कुल ये हमें बताता है कि ये क्या बताता है कि elementary particles का mass के बारे में बताता है अभी आपको बता है कि Higgs boson particle किसके बारे में बताता है elementary particles तो answer तो ये option तो बनेगा दूसरा It helps It will enable us in the near future to develop the technology of transferring matter from one point to another without traversing the physical space between them ऐसा कुछ भी नहीं है थर्ड है It will enable us to create better fuel for the nuclear fusion ऐसा भी कुछ नहीं है elementary particles है हम इसके अंदर जो है magnetic properties electric properties और जो है आपका elektromagnetism वगरा जा फिर आप ऐसे कह सकते हो कि attraction की properties जो आपके particles है किस तरीके से जो है आपकी moon जो moon है वो slow घूमता है तेज घूमता है इतने छोड़ छोड़े particles की उनकी जो magnetic field है वो electromagnetic field है वो क्या है कैसी है वो चीज़े हम discuss करेंगे मतलब इसके अंदर हम वो चीज़े ढूंडेंगे तो इसलिए option क्या बनेगा जी आपका ए option ही बनेगा only one is the correct answer next question mycorrhizal biotechnology has been used in rehabilitating degraded sites because mycorrhizal helps too plants too देखे क्या कहता है कि जो mycorrhizal जो होती है जैविक प्रती योग की होती है ये जो जितने भी खतम sites होती है जाने के खराब sites होते है खतम होती है तो वहाँ पे rehabilitate जाने के उनका पुनरवास करने में मदद करता है और ये किस तरीके से मदद करता है किसी भी plant को जब भी आप कहा रहे होगे जब degraded है तो इसका मतलग है कि वहाँ पे जो है आपकी soil absorption करवा देगा ठीक है जा फिर आप ऐसे कह सकते हो कि वहाँ पे productivity increase कर देगा जा फिर ऐसे में शेतर में व्रिधी करेगा दूसरा है tolerate extreme of pH pH value को जो है tolerate करेगा बिल्कुल high temperature को भी जो है tolerate करता है heavy metals को भी tolerate करता है resist disease infestation जाने कि आपके बिमारी के against जो है काम करता है बिल्कुल करता है जी तो answer इसमें क्या बनेगा आपका D option बनेगा 123 is the correct answer और मैं आपको बता देता हूँ कि जो mycorrhiza है mycorrhiza जो है ये आपके जो जितने भी root disease होती है उनको बचाने में काम करता है उसकी suppression कर देता है और ये जो है nutrients को absorption करने में मदद करता है जो कहां से आते हैं soil वगेरा से आते देखने को मिलते हैं clear तो ये mycorrhiza वैसे जो होती है that is a mutualism that is symbiotic association किसके बीच में होती है fungus और algae के बीच में देखने को आपको मिलती है दोनों बीच में ये क्या मिलती है हमें that is that is जो है आपकी symbiotic association देखने को मिलती है clear और देखते हैं इसके अंदर answer इसका D option बन गया अब आपको एक picture दिखाता हूँ तो यहाँ पे देखें जी क्या है ये एक plant है तो ये mycelium उसने बना लिया हाइफे बना लिये जिसके कारण जो है वो क्या कर रहा है nutrient acquisition कर रहा है अपने plant के अंदर ठीक है ये mycorrhizal आपकी उसके अंदर चलता है अगर without mycorrhizal होगा fungi होगा तो इस तरीके से दिखेगा sorry with fungus दिखेगा तो इस तरीके से grow करेगा और without होगा तो इस तरीके से grow करेगा तो mycorrhizal जैसे मैंने आपको बताया कि this is the association between the algae और the fungus तो answer is जो है इसमें इसलिए D option बना था next question who among the following constitute the national development council national development council के अंदर इन में से कौन सी चीज़े सही है राष्ट्य विकास परिशद के अंदर पॉइंट सही कौन से है तो राष्ट्य विकास परिशद जो है 1952 में बना था अगर आपसे पूछा कि August 1952 में चीख है तो August 1952 में बना था ना तो ये constitutional body है ना ये statutory body है तो ये decision क्या लेती है जितने भी planning commission की चीज़े होती थी जो five year plan का concept बनाते थे उसका decision लेता था राष्ट्य विकास परिशद national development council और इसके अंदर जितने भी members है आपके planning commission के वो होते थे प्लस national development council में planning commission के इलावा जितने भी chief minister होते थे states के वो इसका part होते थे तो देखते है national development council council राष्ट्य विकास परिशद के अंदर लोग कौन होते थे prime minister बिल्कुल जी आएगा तो कि prime minister was the chair person of the नितिया योग जी से आप आज कहते हैं और was the chair person of the planning commission ठीक है तो वो इसका chair person होता था दूसरा है that is chairman finance commission नहीं finance commission का के लेने देना कहां पर है यहां पर finance commission तक काम क्या होता है कि जितना भी tax आया पैसा आया वो distribute करना central state में इसका कोई भी लेना देना नहीं है minister of the union cabinet बिल्कुल आते थे जी minister of the union cabinet chief minister of the state ये भी बिल्कुल आते थे जाने के आपका पहला तीसरा और चौथा point जो है बिल्कुल सही है तो option देखो कहां पर ये बी option बनेगा right answer 1, 3 and 4 is the correct answer 1, 3, 4 is the right answer next question इन में से कौन से ऐसे associations हैं जो rural households के अंदर जो है आपकी proper तरीके से direct credit provide करते हैं तो direct credit provide करने के लिए जो association होती है पहली बात हो financing कौन करता है पैसा देता कौन है वो नाबाड देता है नाबाड जो है main authority है जो गाउं के लोगों के लिए भलाई करते हैं कि इसका नाम ही क्या है national bank for agriculture and rural development अब लेकिन नाबाड सीधा जाके पैसे नहीं देता कि हाँ लोगों के घर पे पैसे देने लग जाएगा नाबाड क्या करता है नाबाड RRB को दे देगा regional rural banks को दे देगा cooperative banks को दे देगा ठीक है जा फिर आपकी जितनी भी micro finance companies है उनको दे देगा micro finance institutions है उनको दे देगा cooperative societies को दे देगा इस तरीके से पैसा इन लोगों को देता है और यह जो तीनों institute आगे यह आगे जाते है जो है लोगों को that is rural household के पास आते है ना कि नाबाड सीधा इनके पास नहीं जाता यह चीज़ यहां रखे तो यहां पर कोशन ही यह है कि direct credit जो है वो rural area के लोगों को कौन देता है regional rural banks तो आएंगी आएंगे जी बिल्कुल सही point है national bank for agriculture यह तो नाबाड हो गया अब जो नाबाड है नाबाड 1982 के अंदर बना था जो आपका एम ही है इसका क्या है agriculture और rural development के लिए focus करना RRB के अगर मैं बात करता हूँ तो 1975 में बने थे 2 October 1975 को ठीक है RRB को चलाने के लिए जो है तीन जगा तीन लोगों की जो है association होती है जाने के तीन लोगों का share है इसमें center government का state government का और sponsored bank का sponsor bank मतलब कोई भी nationalized राश्चेकरित bank हो सकता है center government चाहे फाइदा हो नुकसान हो उसका 50% जाएगा जाने के center government पैसा देगा भी 50% अगर फाइदा हुआ तो भी 50% लेगा state government जो है वो आपकी 15% देखने को मिलती है और जो sponsored bank होते हैं वो 35% जो है share लेते हैं तो answer इसमें क्या बनेगा जी आपका C option लेन देन 50, 15 और 35 में ही चलता है यह चीज़ दिया रखना है तो answer इसमें C option बनेगा next question with reference to the food chain in the ecosystem which are the following kinds of organism are known as decomposers organism इनमें से जो decomposers जीव होते हैं वो कौन से कहलाते हैं decomposers का मतलब क्या होता है जो dead materials के उपर जिंदा रहते हैं और उनको जो है खतम करते हैं इसलिए इनको dead rewards के नाम से भी जानते हैं और decomposers के नाम से भी जानते हैं जैसे decomposers क्या करता है जितना भी organic material होता है यह होंगे, decomposers होंगे वहाँ पे जो soil है वो grow जल्दी से जल्दी करेगी nutrient level जो है उसके अंदर जल्दी से जल्दी increase करेगा ठीक है, तो इसमें से कौन से वो decomposers नहीं है, virus they are not decomposers, fungus और bacteria है दोनों ही, तो answer इसमें क्या बनेगा, that is two and three only, option क्या बनेगा be option क्या बनेगा, right answer बनेगा, fungi और जिवानू होते हैं आपके decomposers, virus क्या होते हैं, virus होते हैं, connective link between the living and the non-living जीवित और अजीविक चीजों के बीच में link कौन है, virus है, virus को discover किस ने किया था, I've no वसकी ने, और पहला, जो virus discover किया गया था that is tobacco, मुझे एक virus discover किया गया था, तो answer इसमें क्या बनेगा जी, आपका be option, तूसरा और तीसरा, next question the most important fishing ground of the world are found in the reason where, देखें, ये question आप सीधा सीधा याद कर सकते हैं, मैं आपको बता देता हूं, कि fishing ground वहाँ पे होंगे, जहाँ पे, fishing ground वहाँ पे होंगे, जहाँ पे आपका गरम और ठंडा पानी मिलता है, warm and cold water जो मिलता है तो उस time पे क्या मिलता है, आपका fishing ground वहाँ पे देखने को मिलेंगे, तो warm and the cold atmospheric current meet, answer इसमें क्या यहाँ पे एक चीज दियां रखी, यहाँ पे एक चीज दियां रखनी है, यहाँ पे word है atmospheric, मैंने यहाँ पे बोला atmospheric यह गलत है, मैंने आपको बताया था warm and ocean current बोला है मैंने, तो one and three में confusion नहों जाए कि जैसे मैंने भी आपको बोल दिया यहाँ पे oceanic current चाहिए, जो पानी में चलने वाले हैं, पानी में चलने वाले तो answer इसमें क्या बनेगा, आपका sea option बनेगा, sea option is the right answer लेकिन जब atmospheric current जाने की हवा meet करती है, तो आपके front बनते हैं क्या बनते हैं, front बनते हैं आपको द्यान रखना है, तो लेकिन पानी मिलेगा, तो fishing ground मिलेंगे for example, अगर मैं कहूं कि यहाँ आपका जो जैसे जापान के पास, जापान के पास जापान में, दो current मिलते हैं वहाँ पे, that is kurushio current जो kurushio current है, यह warm current है और cold current मिलता है, काम चटका काम चटका जो है, आपका cold current मिलता है, जापान के पास, वहाँ पे fishing ground है, और दूसरा जो main है वो भी आपको पताना चाहिए North Atlantic Drift है, और यह है warm वाला, ठीक है और एक होता है आपका labrador current, labrador current जो है वो cold वाला है, जैसी यह दोनों मिलेंगे तो आपस में क्या हो जाएगा, fishing ground देखने को आपको मिलेंगे, तो answer इसमें क्या बनेगा, जी आपका C option बनेगा right answer, clear C option अच्छे एक चीज़ और मैं बताता हूँ जहाँ पे आपके दो warm current मिलते हैं, जैसे ही आपके दो warm current मिलते हैं, ठंडा और गरम मिलता है, तो उस जगा के ऊपर जो है, fog condition देखने को आपको मिलेगी, वहाँ पे fog देखने को पक्का मिलेगी, मिलेगी, for example Labrador current और Gulf stream, ये दोनों मिलते हैं और जब मिलते हैं, ये fog बनाते हैं और मैंने आपको बता दिया ना, ठंडा और गरम पानी, जैसे आप नहाते हो तो उसमें गरम पानी बालते मिलेगी, फिर उसके बार ठंडा पानी मिलाओ, तो उसमें भी क्या होते हैं fog बन जाती है, तो ये Labrador current और Gulf stream जो जुड़े थे, fog बनी थी, और ये reason बना था, जो आपका Titanic tragedy का, ये दो current मिले थे, आपस में, जिसके कारण Titanic tragedy देखने को मिली, वहाँ पे दिखा ही नहीं उनको आगे, कि iceberg है क्यों fog ही इतना ज़्यादा हो रखी थी answer इसमें क्या बनेगा, C option बनेगा next question, which of the following are the unique characteristic features of the equatorial forest, equatorial forest जो है, आपके विशुवत 1 की जो है, main conditions क्या होती है, देखे जितने भी आपके equatorial, जो forest होते हैं, वो rain forest देखने को आपको मिलते है, rain forest इसलिए क्योंकि equator जो है, वहाँ पे क्या होता है, high temperature और high rainfall, डोनों condition meet करती है, और इनके leaves होते हैं, पत्तों के यहाँ पे जो 10 degree, north और south दोनों में देखने को आपको मिलेंगे, 0 degree से उपर जागे, clear, और इस reason को आप doldrums कहते हैं, यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो है, आपको, mainly equatorial forest मिलते हैं, सारा का सारा साल, throughout जो है, temperature रहता है, बारिश होती रहती है, और जो यह phenomena देखने को आपको मिलता है पूरा का पूरा साल, ठीक है, तो अब question यहाँ पे यह है, कि इन में से जो statement है, वो कौन सी सही है, characteristic feature में, equatorial forest के बीच में, तो point देखे जी, पहले क्या है, that is presence of the tall closely set trees with crowns forming a continuous canopy बिलकुल सही option है, जी बना लेंगे, evergreen forest देखने को आपको मिलेंगे, दूसरा है large number of species देखने को मिलेंगे obviously बाद है, पान ही आ रहा है, बारिश आ रहा है पेड पौदे हैं, तो species देखने को मिलेंगे, मिलेंगे, next है variety of epiphytes, epiphytes का मतलब में आपको बताया था कि जैसे trees बगरा होते है trees है, ठीक है, ये trees है तो इसके उपर कुछ पत्ते बगरा ऐसे कुछ और उग गया, तो that is called epiphytes, ठीक है, तो ये भी चीज़े देखने को मिलेंगे, इतनी घनी चीज़े हैं, कोई ना कोई चीज़े तो नजर आएगी, आएगी तो ये तीनों चीज़े आपको नजर आएगी तो 1, 2, 3 क्या बनेगा, राइट अंसर बनेगा so D option is the right answer 1, 2, 3 is the correct one इस तरीके से दिखते हैं आपके equatorial forest या ऐसे वाले आपको देखो यहाँ पर क्या होगा, temperature भी हाई होगा और यहाँ पर rainfall भी हाई होगी और species भी बहुत ज़्यादा घने जंगलों में मिलती है यह चीज़ आपको ध्यान रखनी है ठीक है, यह चीज़ आपको clear होनी चाहिए now, what is the meaning of the capital account जाने कि पूंजी खाता जो होता है उसमें कौन सा पैसा हम जमा करके रखते है तो मैं आपको यह चीज़ दिखाना जाहूँगा पहली बात तो यह तो that is called balance of payment balance of payment का मतलब क्या होता है जिसमें आपका दोनों account आता है current account और capital account तो यहाँ पे जो question है वो capital account के उपर है capital account में जैसे investment होती है FDI, FII, EA और जितने भी loans है आपके government के external commercial borrowing और NRIs की जितने भी account है वो सारे के सारे किसमें आ जाते हैं आपके capital account में आते हैं और यहाँ पे current account में जिसमें आपका goods जो है आपका जो है trade हो रहा है उसमें आता है ठीक है और जैसे goods or services बगरा जिसमें देखने को मिलती है तो यहाँ पे देखे जी जैसे crude oil, cars, mobiles, computer, gold और plus services देखे, income, transfers, remittances, donation, gift, dividend, profit जिसे interest और profit यह सारे के सारे किसमें आते हैं आपके current account में आते हैं तो यहाँ पे देखे जी अब question जो आपको दिखाया था कि यहाँ पे कौन से capital account में बनेंगे capital account का मतलब जहाँ पे long term के लिए पैसा आता है जैसे के foreign loans होगे, FDA हो गया, FII हो गया और portfolio management जिसे आप FII कहते हैं private remittances नहीं private remittances में आपको बताया था कि current account में देखने को आपको मिलते हैं तो यहाँ पे देखेजिए transfers की बात आई थी यह आगे remittances वगयरा देखने को मिलते हैं बाकी यहाँ पे FII, FII और NRI के accounts जितने भी borrowing है वो सारे के सारे इसमें आएंगे तो इसका मतलब third option नहीं आएगा बाकी one, two, four आएंगे तो answer इसमें क्या बनेगा? B option बनेगा So B option is the right answer F day जब भी हमारे देश में आती है long term के लिए आती है और हमारे देश को stable बनाती है और stable बनाते है कोगी employment generation करती है क्योंकि long time में जाएगी और FII जो होती है portfolio management जिसे आप कहते हैं यह short term के लिए पैसे लगाते हैं और यह जैसी इनको profit देखे यह भाग जाते है और इसी कारण इस economy इस money को हम क्या कहते है hot money FII को और यह no doubt की कुछ time के लिए stable होते हैं लेकिन long time में stable नहीं होते भाग जाते हैं जैसी इनको profit नजर आता है so next question देखते हैं जी अब तो इन places को देखना है moral paintings के बारे में बात कही गई है कि हाँ जी इन में से जो भित्ती चित्र है वो कौन से है moral paintings इसमें से कौन सी है तो पहले तो moral paintings के बारे में बताना चाहूँगा कि moral paintings इस तरीके के दिखते हैं मुराल पेंटिंग में होता क्या है जो मेंली जैसे कोई human form आपको नजर आ जाएगी कि हाँ किसी चीज के अंदर वो किसी चीज के अंदर वो बैठे हैं कोई art form है चाहे वो convex हो flat और concave हो किसी भी चीज के अंदर जो है वो proper तरीके से बैठे हैं और faces के जो expression है वो देखने को मि आ दिया कि यह भी दिखा देता हूं यह भी दिखा देता हूं तो यह भी moral painting है यह भी आपकी moral painting है तो यहां पर कोई ना कोई चित्र है कि यहां पर कोई ना कोई चीज हो रही है कोई ना कोई आपके जो मतलब कोई script हो सकती है anything कोई भी मतलब कोई बात हो सकते को dance form हो सकती है जैसे आपको पिच्चरों में नजर आ रहा है, तो ये कोशन पूछ रहा है, कि ये कौहां पे, कौन सी जगा के उपर जो है, मुराल पिंटिंग्स देखने को मिलती है, तो यहां पे देखे जी, जैसे आपका अजंता गेव्स, बिल्कुल अजंता गेव्स जो है, आपके इसके अंदर बना हूँ है, मुराल पिंटिंग्स के अंदर सांची स्तूप का लेना देना कुछ भी नहीं है, तो इसलिए वन और टू अप्शन क्या बनेंगे, राइट अंसर बनेगे, बी अप्शन क्या बनेगा, राइट अंसर बनेगा, बी अप्शन is the correct answer, नेक्स बनाती है देखे बाइडिवस्टी का मतलब क्या होता है कि वहाँ पे चीजों को गुरो करवाना वहाँ पे जैविक बिवित्ता का मतलब क्या है प्लांट्स एनिमल्स लाज नंबर ऑफ स्पीशीज जो है एक जगा के उपर एक्जिस्ट करती है और जिससे क्या होगा कि स्वा बिवस्टी के लिए पॉइंट बता रहा है कि कौन सा सही है स्वाइल फॉर्मेशन देखने को मिलेगा बिल्कुल सही है नेक्स है प्रिवेंशन ऑफ दस्वाइल इरोजन मिदा अपर्दन को जो है रोक थाम करना ये भी बिल्कुल देखने को मिलेगा रिसाइकलिंग आफ वेस्ट जाने के कच्छरे का पुन जो है वेस्ट को दुबारा सी रिसाइकल करना ये भी पॉइंट देखने को मिलेगा क्रॉप्स की पॉलिनेशन देखने को मिलेगी फसलों का प्रागन देखने को मिलेगा ये भी बिल्कुल देखने को मिलेगा चारों स्टेटमेंट आप आपका D option बनेगा 1,2,3,4 is the right answer for the biodiversity जो आपके biodiversity में देखने को मिलेगे जो आपका सबसे हाँ species देखने को मिलेंगी recycling होगा, pollination होगी, soil erosion दूर हो जाएगी, soil formation देखने को मिलेगी human species बहुत सारी रहेंगी और ecological balance रहेगा, economical balance रहेगा paper जो wax rubber, perfumes, lubricant, oils बहुत सारी चीज़ेंगे जो प्रटक्स हमें देखने को मिलेंगे और बहुत सारी चीज़ें जो हमारे जो daily life के अंदर grow करेंगी, help करेंगी वो चीज़ें देखने को मिलेंगी answer is D option next option aspartame is an artificial sweetener aspartame is an artificial sweetener sold in the market it consists of amino acids and provides calories like amino acids yet it used as a low calorie sweetening agent in the food items what is the basis of this दिखे क्या कह रहा है, aspartame जो है ये एक जो है artificial तरीके से हमने जो है मीठा बना रखा है, इसके अंदर जो होते हैं amino acid देखने को मिलते हैं और calories भी amino acid जैसे देखने को मिलती है, but फिर भी ये low calorie sweetening agent होता है जो हम खाते हैं, इन में से कौन सा statement जो है वो इसके अंदर character बनता है पहली बात तो मैं आपको बता दूँ, जैसे आप sugar free चीजे खाते हो sugar free मतलब जो जो गोली सी खाते हो ना, sugar free वाली yellow डबी में होती है sugar free वाली, तो वो एक आपका artificial sweetener होता है जैसे आप उसको खाओगे आप भी normal खाके देखना कोई दिक्कत वाली बात नहीं होती हाँ, बट excess में खाना नहीं चाहिए, सिर्फ diabetic patients के लिए वो होती है अगर आप खाओगे ना, तो भी आपको जैसे चाए में डाल लो, दूद में डाल लो, तो आपको मीठा मीठा महसूस होगा क्यों आप कहेंगे कि हाँ, मीने चीनी ही डाली है, और बहुत चम्मस जाली है और बहुत सारी चीज़े हैं जो इसकी calories को lose कर देती है, और calories कम आ जाती है चीक है, तो इसमें option देखते हैं क्या बनेगा Aspartum is sweet as a table sugar, नहीं, बिल्कुल मैंने आपको बता कि aspartum ज़्यादा sweeter होगा बहुत multiple, जाने कि अगर मैं बात करूँ कि 200 times लगा लो, minimum 200 times minimum 200 times sweeter होगा, यह चीज द्याहा रखे, when aspartum is used in food processing, the sweet taste remains but it becomes resistant to oxidation, नहीं, ऐसा नहीं है जी, oxidation होगा, lifetime बढ़ जाएगा उसका, लेकिन ऐसा नहीं है, कि वो oxidation करने से बच जाएगा, तो यह भी गलत, यह भी गलत aspartum is sweet as sugar but after ingestion into the body it is converted into a metabolites that yields no calories, गलत statement है यह, क्योंकि जो aspartum है, वो table sugar से जो है वो बहुत मीठा है, और इसलिए हम food के अंदर जो है आपके डालते हैं और यह oxidation भी हो सकती है, तो answer इसमें क्या बनेगा, D option बनेगा, अगर oxidation होगी, तो चेनी जो है खराइब भी हो सकती है, answer is D option, next question, what was the purpose with which sir William Wederburn and W.S. Kane set up the parliamentary committee in the 1893, देखे, question क्या गह रहा है, कि इन्होंने 1893 के अंदर, Indian parliamentary committee के अंदर जो set up किया था, तो इन्होंने क्या किया था, क्या purpose था उस चीज़ का, देखे, यह जो दो लोग है, William Wederburn की, अगर मैं बात करता हूँ, और मैं बात करता हूँ, Justice John, Justice John, Jardine, ठीक है, इन दो लोगी बात करता हूँ, Wederburn और Justice John, Jardine की बात अगर मैं करूँ, तो यह इन्होंने International Congress जो है, बनाना, इन्होंने International Congress जो है, बनाया था, इंडियन National Congress जो बना था, वो बना था, 1885 के अंदर, 1885 इस वी के अंदर बना था, गोकुलदास तेजपाल कॉलेज, जो संस्कित कॉलेज था, और A.O.H.E.M. की मदद से बना था, लेकिन इसके अंदर ये भी लोग थे, Wederburn भी था, जॉन जैरिडाइन भी थे, और ये चाहते क्या थे कि इंडियन National Congress बने, और जो इंडियन्स हैं, उनको जो है, फायदा हो, ठीक है, तो इसी लिए, जो सर विलियम बैडरवन और W.S. Cain का जो मुद्दा था, वो क्या था, कि हाँ, वो सिर्फ और सिर्फ इंडियन Political Reform चाहते थे, House of Common के अंदर इन्होंने agitation किया था, विरोध किया था, कि लोगों को जो है, आपके जो इंडियन्स हैं, उनको जो है, राइट्स मिलने चाहिए, और इसी चीज़ के कारण जो है, इनका नाम जोड़ता है हमारे इंडियन National Congress के, जो स्टार्टिंग में जब बनी थी, तो Next Question, CFL और LED Lamp के अंदर जो है, वो difference क्या है, Compact Fluorescent Lamp और Light Emitting Diode, CFL और LED दोनों में फरक आपको पता ही होगा, जैसे आपका 100 Watt का बलब होता है, वो CFL होता है, LED का बलब होता है, 0-10 Watt के अंदर भी उतनी इनर्जी दे देता है, और Shelf Life बड़ी होती है, चीक है, Main Difference क्या पो uses semiconductor material, बिल्कुल option सही है जी, LED के अंदर semiconductor होता है, CFL के अंदर mercury और phosphorus होता है, और mainly जैसे अगर मैं बात करूँ कि आपके जितने भी solar cooker बगएरा होते हैं, जैसे उसमें भी semiconductor होता है, और silicon बगएरा देखने को आपको मिलता है, चीक है, तो answer इसमें यह option तो बनेगा, दूसरा ह average life of CFL is much longer than that of a LED lamp, CFL की life इतनी ज्यादा नहीं होती, LED lamp की ज्यादा life होती है, तो दूसरा statement आपका बिल्कुल गलत हो जाता है, तीसरा है, a CFL is a less energy efficient as compared to LED lamp, LED lamp जो होता है, यह energy बहुत ज्यादा देता है, और CFL जो है आपकी, जो less energy efficient as compared to the LED lamp, question जहां से समना है, कि CFL जो है energy less देता है as compared to LED lamp, बिल्कुल सही है, energy LED lamp ज्यादा देता है, LED इसलिए देता है, क्योंकि इसकी shelf life जाने कि shelf life कह सकते हो, जा long life कह सकते हो, इनकी ज्यादा होती है, और answer इसमें क्या बनेगा, आपका third option भी बनेगा, right answer, जाने कि A option और third option क्या बने यहां पर correct answer बन जाएगा, केवल one or three is the right answer, next, recently oil zapper was in news, यहां पर recently word हटा दो कि पुराने question है, oil zapper का काम क्या होता है, mainly oil zapper का काम होता क्या है, यह आपको पता होना चाहिए, oil zapper जो होता है, एक जितने भी आपका oil spills होते है, ठीक है, और जितने भी तेल फैलाव हो गया, चड़ो गया, तो उसको जो है, दुबारा से, दुबारा से बनने की, बनाने की कोशिश करता है, ताकि जो वो हमारा प्रयावर्न है, जाने कि eco-friendly वो चीज़ बना सके, तो oil zapper mainly कि इसके लिए यूज़ होता है, eco-friendly technology for the remediation of oils legend, the oil spills, answer इसमें क्या बनेगा, यह option बनेगा, right answer जितने भी bacterial strains होते हैं, उनको खतम करके, जो है आपका remediation, spills और बहुत hazardous hydrocarbon waste को खतम करके, और बहुत अच्छा product बनाता है, और ताकि हमारे environment उसको कोई नुकसान ना हो पाए, तो answer इसमें यह option बनेगा, next question है, question क्या गहता है, एक married couple है, उन्होंने एक बच्चा male child adopt किया है, क लेकिन तीनों बच्चों के जो है, तीनों सन के जो blood group है, वो A positive है, B positive है, O positive है, लेकिन question यह है, कि adopted child का blood group क्या होगा, यह बहुत simple सा question है, मैंने अपने course के अंदर बता रखा है आपको, क्या कैसे, देखिए जी क्या होता है, जैसे AB है, ठीक है, तो AB को मैंने आपको बताया हमेशन जो है, दो चीजों में depend करती है, तो यह हमेशन IA और IB बनता है, ठीक है, और दूसरा blood group की कौन सा है, आपका O, सो O का क्या बनता है जी, यह IO बनेगा, जा IO बनेगा, ठीक है, अब क्या होगा कि इसके साथ fusion करवा दो, मतलब multiplication करवा दो, क्या बन सकता है, तो क्या बन जाने कि A positive बनेगा, B positive भी बनेगा, ठीक है, बाकी यहाँ पर जो है, ओ negative बच्चा भी बनेगा, लेकिन बात यह है कि तीन बच्चे उन्होंने बोला है, जिसमें आपके option क्या दी है, A positive, B positive और O positive, तो इसमें तीसरा बच्चा कौन होगा, जब A, B positive बन रहे हैं, इन दोनों के, blood से, तो obviously बात है, जो adopted child होगा, वो क्या होगा, O positive blood group होगा, तो answer इसमें क्या बनेगा, A option बनेगा, O positive बच्चा जो है, वो adopted child देखने को मिलेगा, next question, महात्मा गांधी said that, some of his deepest conviction were reflected in a book titled, Unto This Last, and the book transformed his life, what was a message from the book that transferred महात्मा गांधी, देखे, Unto His Last जो book है, ये किस की है, John Ruskin की book है, इस book को पढ़ा था, और इन्होंने क्या statements दी थी, वो हम देखके चलते हैं कि क्या चीज़े हैं, देखे, एक question क्या गाता है, जो इनकी life को change किया, इन्होंने कहा कि rising of all का concept दिया, rising of all, जाने कि rising of all का मतलब सरवोध्या का concept दिया, मतलब सब का उध्या है, आप सबको resources प्रोवाइड हैं, सबको resources हैं, काम करो, हिम्मत करो, मेहनत करो, सबको चीज़ मिलेंगी, ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं है, कि आप किसी से छीन रहे ह अगर आप पता है, कहीं पर भी चले जाओ, resources हैं, काम करना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी, कोई भी बंदा जो है, मेहनत के बिना कुछ नहीं बन सकता, अगर मैं कहूं, अपने लिए भी मैं बात करूँ, तो मैंने मेहनत करी है, मैंने hard work किया है, और आप मुझे सुन ठीक है, तो इसमें statement देखते हैं, पहला point क्या है, अप lifting the oppressed and poor is the moral responsibility of the educated man, ये बिल्कुल सरा सर गलत वर्ड है, ये कुछ भी ऐसा नहीं था, मैं आपको देखो, इसमें आपको एक logic चीज़ बताता हूं, जो life के लिए भी logic हो, और वैसे भी पता हो, अगर आप एक चीज़ बत पूर है, अब आप खुद देखो, इंडिया के अंदर, जो बच्चा पूर है, वो भी जो है, बहुत अच्छा पढ़ सकता है, वो, क्योंकि resources इतने सारे हैं, आप पढ़ने वाले होने चाहिए, आप ये नहीं होना चाहिए, कि आपके अंदर ये होना चाहिए, कि जो है, न जो बच्चा पढ़ा लिखा है, उसकी responsibility है, कि जितने भी गरीब लोग हैं, उनको उठाना, गरीब लोगों को मेहनत करनी है, गरीब लोगों को उठना है, क्योंकि मैं अगर अपनी बात करूँ, मैं भी बहुत background से आया हूँ, मैं भी एक poor background से आया हूँ, मैंने मेहनत करी, आज इस जगा के उपर पहुंचा, आप भी पहुंच सकते हो, हमेशा मैं यही बात करता हूँ, कि पूर लोग ऐसा समना हैं, कि हम गरीब हैं, आप गरीब तब होगे, जब आप मान लोगे, आप हमेशा अमीर हो, अमीर तब हो, तक कब अमीर हो, जब आपने सोच लिया कि पढ़ा सकते हो, तो यह चीज ऐसा गलत है, कि अपलिफ्टिंग दा पूर is a moral responsibility of the educated man, clear, तो यह पूरा का पूरा सरासल जो है, यह statement गलत है, यह ऐसा कुछ भी नहीं है, लेकिन कुछ बच्चे जो है मेरी statement से मुझे पता है, कि गालें भी देंगे, मैसेज भी करेंगे, बिल्कुल सही है जी, इसका मतलब क्या होता है, यह इसका मतलब होता है, राइजिंग ओफ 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 ओल, जाने के सर्वोध्या का concept, ठीक है, सर्वोध्या का concept, बिल्कुल सही चीज है, clear, यह चीज आपको clear होनी चाहिए, अब good of individual is contained in good of the all, तक all का मतलब क्या है, देखे, सम चाहिए, कि हाँ, सब को उठने का, सब को काम करने का, एक जो मौका है, वो आप ले सकते हैं, सब का उध्या कर सकते हैं, rising of all कर सकते हैं, ऐसा नहीं है, कि अगर मैं को हूँ, कि अगर मैं आपने जैसे normal की बात कर रहा हूँ, ताकि आप इस चीज को not in other way लेके जाना, अगर म बचा कोर्स खरीद रहा है, उसका फाइदा क्या हो सकता है, उसका फाइदा ये हो सकता है, कि वो पढ़के अच्छा बन जाएगा, उसको इस कोर्स की कदर पता लगेगी, जब वो selection ले लेगा, ये नहीं है, मैं हमेशा कभी भी नहीं कहता, भई आप खरीदो, आप खरीदो आपकी मर्जी है, आपको लगता है, कि मुझे कोर्स से पढ़ना चाहिए, मैं अपना टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता, कहीं और जगा के उपर, तो आप कोर्स परचेस कीजिए, ठीक है, तो इसको ऐसे मैं समयना कि मैंने यहाँ पर एड़ कर दी, आपको एक समझाने के ल खरिया है, तो कंपनी भी उठ रही है, तो सेम वो ही, अगर आप कल को जॉब करोगे, तो जॉब वाले बंदे, जो गॉर्मेंट वाले बंदे होंगे, गॉर्मेंट होगी, वो आपको किस चीज के लिए पैसे देगी, भाई, तुम उसके लिए काम करके दे रहे हो, तो सेम को ही चीज है यह होता है सरवोधय का concept जो महात्मा गांदी जी ने दिया था ठीक है तो B option इसमें right answer बनेगा तीसरा है the life of celibacy and the spiritual pursuit are essential for the noble life ऐसा कुछ भी नहीं है जी ऐसा कुछ भी लेना देना इनोंने कुछ नहीं बोला तो D तो गलती बन जाएगा तो answer इसमें क्या बनेगा जी आपका B option बनेगा व्यक्ति की भलाई जो है सब के hit में ही नियत होती है so answer is B option is the correct answer clear so ये थे आज की lecture के अंदर question बाकी आपको इस lecture की PDF आपको telegram group के उपर मिल जाएगी और Instagram के उपर मुझे follow करना मत बूलना क्योंकि मैं काफी highly active रहता हूं यहां पे और आप जो है मेरा GS GS course purchase कर सकते हैं दो courses हमारे start हो चुके है 10,000 MCQs का course जो है आज 1 June है आज इसके अंदर जो है दो classes जाएंगी हमारी 12 बज़े के 2 बज़े के आसपास जो है 2 PM के आसपास classes जाएंगी तो फटा फटा फट आप इस course को purchase कर सकते हैं अगर आपको लगता है कि आपको करना है क्योंक theory course है इसके अंदर जो है 290 प्लस वीडियो है एक चैप्टर के उपर हर वीडियो बना रखी है तो इसके अंदर जो है general awareness का course मैं highly recommend करूंगा reason why highly recommend करूंगा क्योंकि इसमें हम chapter wise MCQ discuss करेंगे बहुत सारे जो है तथ्य बहुत सारे दिमाग आपके खुल लेंगे 10,000 MCQ course के कोई है नहीं है वो आप डिसाइड करेंगे कि मुझे जरूरी है चाहिए नहीं चाहिए वो आप डिसाइड करोगे कोई doubt आपको इस course के regarding आइट है 10,000 MCQ चाहिए GS course के regarding तो आप मुझे सीधा instagram के उपर message करेंगे डॉक्टर विपन गोय से आपको चीज़ें सर्च कर लेनी है so thank you so much all the very best good luck take care